जुमे की सुबह एक बज के तीस मिनट के ऊपर एक पंखा गिरने से एक हादसा हुआ है, जिसमें बच्चे के मुंह पे काफ़ी चोट लगी है। आइए अब हम उससे आगे की बात करते हैं कि घटना किस तरह से हुई। हम लोग अ, असल में घर पर बैठे हुए बात कर रहे थे अपनी फैमिली के साथ, जिसमें वक्त जो था लगभग एक बज के तीस मिनट का वक्त था और जुमे की अ, मतलब वो सुबह थी बिल्कुल एक बज के तीस मिनट पर अचानक जो है ये पंखा टूटा और टूटने के बाद जो है अ, ये गिरा और मेरे बगल में जो बेटा बैठा हुआ था उसके फ़ौरन जो है जाके पहले भांजे के लगा, भांजा यहाँ पाँच पाइतियों को बैठा था, मेरा बेटा वहाँ बैठा था अ, सैयद फ़हाम हसन, मैं यहाँ पर बैठा हुआ था इस जगह पर। तो एकदम पंखा गिरा, पहले मेरे भांजे के लगा, उसके उतरता हुआ लगा और जाकर मेरे बेटे के लगा, जिससे उसकी नाक और उसके गाल जो है पूरी तरह से कट गया और वो एकदम चिल्लाने लगा। और फिर मैंने जो देखा खूनम खान हो गया और मेरा बेटा फिर बेहोश हो गया। बहरहाल मैं उसे एक जल्दी से उठाकर आ, मैं और मेरा भांजा अल शिफा हॉस्पिटल हम लेके गए। थोड़ी देर के बाद अलबत्ता वैसे वो दो मिनट के बाद तीन मिनट के बाद होश में आ गया था। अल शिफा वालों के पास कोई सर्जन नहीं था तो उन्होंने रिफ्यूज़ करा कि हम इसकी स्टिचिंग नहीं कर सकते। फिर मैं होली फैमिली भागा लेके, तो होली फैमिली वालों ने कहा कि हमारे पास भी कोई सीनियर सर्जन नहीं है जो ईएनटी के स्टिचिंग करते हैं और निशान पड़ जाएंगे चेहरे पर आपके, तो इससे बेहतर यह है कि अपोलो हॉस्पिटल के अंदर अ, सब चीज़ों का समाधान है, आप वहाँ पर ले जाइए। मैं अलबत्ता अ, दो ढाई बजे के करीब फिर अपोलो हॉस्पिटल लेके गया, तो अपोलो हॉस्पिटल वालों ने पूरी तरह से इसकी कंडीशन देखी और कंडीशन देखने के बाद ये कहा कि हम आपकी फ़र्स्ट एड कर देते हैं इस वक्त, अलबत्ता सुबह को आप फिर साढ़े नौ बजे ओपीडी में आइएगा और वहाँ हम देखेंगे कि हमें करना क्या है। मैं साढ़े नौ बजे गया, डॉक्टर राजेश हैं अ, अपोलो हॉस्पिटल में, उनको दिखाया, सीनियर सर्जन है और मतलब प्लास्टिक सर्जरी के वो स्पेशलिस्ट हैं। उसके बाद फिर मैंने शाम में अ, उनको फिर अपने बेटे को मैं लेके गया, तो लगभग सवा घंटे तक उन्होंने इसका ट्रीटमेंट करा, जिसमें आठ स्टिचिंग तो उन्होंने अंदर की तरफ करी क्योंकि ये गहरा कटा हुआ था, और दस स्टिचिंग फिर इन्होंने उसके कल्ले के ऊपर करी, तो अलबत्ता अट्ठारह स्टिचिंग हुई हैं। और फिर अब दोबारा मैं जाऊंगा, जो भी होगा फिर हम देखते हैं। और जहाँ तक अच्छा खासे मतलब पैसों का कम से कम बीस बाईस हज़ार रुपया लग गया है उसके अंदर अपोलो हॉस्पिटल में। अभी और क्या लगेगा अभी मैं कुछ बता नहीं सकता आ, क्योंकि अभी इलाज जारी है।
जी, जब वो पंखा गिरा तो मैं बेहोश हो गया था और बहुत खून निकला। डॉक्टर के लिए गए थे पापा, फिर वहाँ पे जाके पता लगा कि यहाँ पे टाँके लगेंगे तो निशान आ जाएंगे, इसलिए फिर वहाँ अपोलो लेके गए फिर।
अपोलो। भी लोग हैं उनसे मेरी ये दरख्वास्त है कि मैं वैसे कुछ पाँच दिन पहले से पंखे के अंदर किसी एक तरह की आवाज़ खट खट की मैं देख रहा था, सुन रहा था, तो मैंने सोचा पता नहीं ये क्या वजह है, कोई बोल्ट ढीला है या क्या है, तो मैंने कहा मैं इसको देखूंगा। लेकिन ये बात सोचते सोचते अलबत्ता ये घटना हो गई। तो मेरी आप सब लोगों से ये दरख्वास्त है कि जब भी पंखे के अंदर किसी भी तरह की आवाज़ हो तो उसे आप चेक ज़रूर करें। और मेरे ना चेक करने की वजह से या गफलत कहिए या जो भी कह सकते हो कि ये किस्मत में मेरे चीज़ थी, हो गया, तो लूज़ थी थोड़ी सी रॉड, उस लूज़ के रॉड होने की वजह से ये बराबर मुस्तकिल पंखा चला और वो कटा। और कटने के साथ आप ये देख सकते हैं, ये इस तरह से पंखा लगा, ये जो था इसमें से कटकर पंखा नीचे गिरा है। तो अगर बज़ाहिर है कि इस लूज रॉड को मैं देख लेता, इन रोज़नों को अगर चेक कर लेता, तो हो सकता था ये हादसा दरपेश ना होता।